हेलो एन वेल्कम दोस्तों मेरा नाम है निकुल आप देखरें टेक्निकल निकुल चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज मैं आपको ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आप अपने बेटरी की लाइफ थोड़ी बढ़ा सकते हो अपने बेटरी की कैपेसिटी भी थोड़ी बढ मोबाइल आते थे वह मोबाइल की बेटरी आप बाहर निकाल सकते था उसमें कोई सा प्रोग्लम नहीं अगर बिगड़ भी चाती है तो आप आसानी से बेटरी नहीं लेकर चेंज कर सकते हो और अगर बेटरी के आप अपने बेटरी चार्जिंग की हैविट अच्छी रखि अगर एसा करेंगे तो आप बेटरी के लाइफ ठुड़ी कम हो जाएगी एक्जम्पल के लिए मान लीजिए अगर आप कोई काम कर रहे है और आपको दिन का पूरा खाना साम को एक साथ दे दिया जाए और आप उसको एक साथ खा लेगा कैसा लगेगा वेसा अगर आप बे दूसरी टिप्स यह है कि आप अपने मोबाइल को चार्जिंग जब हो रहा हो तब उसको यूज ना कीजिए उसके एक बुरा एफेक्ट आपके मोबाइल पर यह पड़ेगा कि जब आपको मोबाइल में चार्जिंग होता है जब आपको उसको यूज करते तो एक तरफ से पावर यानि वोल्टेज आता है और दूसरी तरफ साप उसको यूज करते तो वोल्टेज जाता है यानि इसकी आपकी मोबाइल की सर्केट पर बुरा एफेक्ट पड़ सकता है और दूसरी बात की जए तो कहीं लोग यह पुछते हैं कि हमके फास्ट चार्जिंग को जो मो मोबाइल होता है उसको फास्ट चार्जिंग चार्जिंग होगा लेकिन नॉर्मल स्पीड से ही होगा क्योंकि उसमें आपको फास्ट चार्जिंग की सर्केट सपोर्ट करनी चाहिए वह आपके पुराने मोबाइल में नहीं होगी बल्कि जो नहीं मोबाइल आते हैं उसमें बैटरी फूल हो जाते, उसके बाद मोबाईल को चार्जिंग में से निकाल देना चाहिए, महना बैटरी पर बुरा एफेक्ट पड़ता है, यानि कई लोग ऐसा भी करते हैं कि साम को मोबल चार्जिंग में रखा और सुबह निकाल लेते हैं इस पर क्या बैटरी फूल जाती है क्या बैटरी बिगड जाती है दोस्तों नहीं यह आता जो नए मोबल आते हैं यह नहीं होता उसमें ऑटोमेटिक सिस्टम होती है जिसके बाद उसको चार्जिंग जो आता है उस वो औंधर नहीं जाता यानिकी ओटोमेटिक होधाय बैटरी जो पर संध्ट तक चार्ज होने के बाद चार्जिंग ऑटोमेटिक वह लेना बन कर जो तो यहीँ टप्स को आफ ये चार्जिं ना कित तो अच्छा होगा और आप यह आए नोल्म न मोबाल के तो अगर वीडियो आपको लगे चैनल को प्लीज लाइक कीजिए वीडियो के दिये गए नीचे बटन दबाएए और हमाल चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि हमारे नए वीडियो के अपडेट आप तो मिल के रहें में अगले वीडियो नहीं तक तब के लिए जाई हिन द्वांदे मात